तो आज का वीडियो का टॉपिक ये है कि क्या UTI services, PAN card services बंद हो गया? सभी के मन में ये क्वेश्चन आ रही है, सब जो है मैसेज कर रही हो, कमेंट कर रही हो, ऐसा कोई बात नहीं है। uti के सर्वर में सर्वर में कुछ इशू हुआ है, जो टेक्निकली फॉल्ट है, उसको जो UTI IT sect IT team है वो ठीक कर रही है, थोड़ा टाइम देनी होगी। नॉर्मली आप एक चीज़ याद रखिएगा, जैसे हमारा बीस हज़ार एजेंट है, ज़्यादा डाटा हमारे पास नहीं होता है तो हम जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व कर देते हैं दो घंटे तीन घंटे में। बट ये याद रखो ना, ऑल ओवर इंडिया से कितना Pan Card हो रही है, कितना एजेंट है, लाखों का एजेंट है, मतलब करोड़ों का एजेंट हो सकता है, तो उतना डाटा थोड़ा बहुत टाइम लगेगी। uti कोई भी अगर अपडेट देता है ना, कोई भी नॉर्मल चीज़ का अपडेट देता है तो कम से कम एक से दो महीना टाइम लगता है। तो छब्बीस तारीख से तीन दिन ओनली हुआ है, आपको थोड़ा वेट करनी होगी। और ऐसा कोई बात नहीं है कि आपका सिर्फ पीएसए लॉगिन नहीं हो रही है, पीएसए तो लॉगिन नहीं हो रही, पीएसए वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है, सिर्फ पीएसए नहीं, uti का ऑफिशियल वेबसाइट भी ओपन नहीं हो रही है। तो सिर्फ पीएसए से Pan Card नहीं बनता है, uti ऑफिशियल वेबसाइट से भी Pan Card बनता है। तो वो अपना खुद का जहाँ से कस्टमर को डायरेक्ट सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो भी बंद है। तो आपका पीएसए आईडी ऐसे बंद नहीं होगा, थोड़ा वेट कीजिए। और जितने भी कंपनी है, जितने भी कंपनी है वो जिस ब्रांच के साथ उसका, उसका जो है कनेक्शन है, उस ब्रांच का मैनेजर कंटिन्यू मैसेज कर रही है। थोड़ा टाइम दीजिए, अपने यूज़र्स को बताइए, थोड़ा टाइम लगेगी। और इसमें ये मत सोचिए कि आपको कोई भी कंपनी आपको टाइम दे देगा कि एक घंटे दो घंटे के अंदर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। uti ये जो पूरा मैनेजमेंट होता है ना, सिर्फ uti का नहीं, एनएसडीएल का भी अभी प्रॉब्लम थोड़ा चल रही है। इसमें ऐसा भी हो सकता है कि आधार का भी इशू हो सकता है, या Pan Card में कुछ रूल्स चेंजेस हो रही है उसको अपडेट कर रही है, गवर्नमेंट ने कुछ शायद नोटिस दिया है उसको अपडेट कर रही है, बहुत कुछ हो सकता है। बट uti ने या एनएसडीएल ने कोई भी ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया गया है जो कंपनी आपको बताएगा। थोड़ा वेट कीजिए, जब ठीक हो जाएगा रीस्टार्ट कर दी जाएगी। उनका ऑफिशियल साइट डाउन है, सिर्फ Pan Card uti का सर्विसेज नहीं है, uti का बहुत सारे सर्विसेज है, ठीक है। तो बहुत सारे सर्विसेज uti अपने वेबसाइट के माध्यम से प्रोवाइड करता है। तो अगर उनका साइट डाउन है तो ऑब्वियसली पीएससी साइट भी डाउन होगी, तो मेंटेनेंस हो रही है। ऐसा कोई बात नहीं है कि बंद हो गया, क्लोज हो गया, ऐसा कुछ मैसेज मत करो कि चालू नहीं होगा, होगा मेरे कंप्यूटर पे ऑन नहीं हो रही है। आप लोग कंटिन्यू मैसेज या कॉल कर रही हो, ऐसा कोई बात नहीं है। uti का साइट अंडर मेंटेनेंस पे है। ये इसमें सिर्फ एक ही मैंने एक्चुअली जो भी है ना, मैं सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि अगर यहाँ पर एक नोटिस लगा देता तो अच्छा बात होता, अगर नोटिस लगा नहीं दिया है वो अलग बात है, बट थोड़ा आप लोगों को वेट करनी होगी और आप ई केंद्र के आईडी से काम कीजिए, थोड़ा वेट कीजिए, आपका पीएसए लॉगिन भी स्टार्ट हो जाएगा। कूपन आपने कुछ कूपन पेंडिंग पे है तो आप लोग देखिए पेंडिंग पे रहेगी ना, क्योंकि साइट नहीं ओपन हो रही तो कूपन कहाँ से जाएगा आपको, मतलब UTI PSA में बैलेंस कहाँ जाएगा। थोड़ा वेट कीजिए, जब भी uti साइट ओपन हो जाएगा आपको अपने वॉलेट में बैलेंस चला जाएगा। तो ऐसा कोई बात नहीं है, uti का Pan Card सर्विसेज बंद नहीं हुआ है, ना एनएसडीएल का Pan Card सर्विसेज बंद हुआ है। गवर्नमेंट ने ये, ये दो कंपनी को काम दिया है, अदर्स किसी को काम नहीं दिया है, तो ये बंद नहीं हो सकता है। अगर बंद भी होगा ना तो गवर्नमेंट पहले नोटिस जारी करेगी, ऑफिशियल नोटिस देगा, न्यूज़ में आएगी, पेपर में आएगा, इसका बाद इसको क्लोजर में ये जा सकता है। और क्लोजर में क्यों जाएगी, ये गवर्नमेंट सेक्टर कंपनी है। आप इतना सोचिए ना कि इन दोनों को काम दिया है Pan Card का पूरा मैनेज करने के लिए, तो ए, मतलब हल्के में ये छोटा मोटा कंपनी नहीं है ना, uti है ना पोटियन है। एनएसडीएल तो अभी नाम नहीं है, उसका नाम चेंज होके अभी पोटियन हो चुका है। तो ये अलग बात है कि थोड़ा टाइम लग रही है, इतना बड़ा डाटा है, डाटा सेंटर है, डाटा मैनेजमेंट है, थोड़ा टाइम लगेगी। हमारा कंपनी के जैसे दस बीस हज़ार यूज़र्स नहीं है, ऑल ओवर इंडिया का पीएसए कितना है, कितना कस्टमर्स हैं, तो सबका डाटा मेंटेनेंस करके उसको रजिस्टर करने में थोड़ा टाइम लगेगी, आपको थोड़ा टाइम देनी होगी। जब भी रजिस्टर होता है आपको नोटिफिकेशन दिया जाएगा।